नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे Bhakti and fun videos channel में स्वागत है। आज शुक्रवार का दिन है। आज मैं आप लोग के लिए लक्ष्मी जी की अद्भुत कहानी लेके आई हूँ। दोस्तों, हिंदुओं में अनगिनत देवी और देवताएं हैं। वैसे तो हिंदू सभी देवी देवताओं को पूरे मन से पूजते हैं, लेकिन लक्ष्मी माता से हर भारतीय के मन में अलग ही स्थान होता है। आखिर माता लक्ष्मी धन की देवी जो हैं। आज की कहानी माता लक्ष्मी के सभी भक्तों को समर्पित है। आशा है आप कहानी पूरी सुनेंगे और आपको पसंद आएगी। एक बार वैकुंठ लोक में भगवान विष्णु जी अपने आसन शेषनाग पर बैठे बैठे ऊब गए तो उन्होंने सोचा, चलो पृथ्वी लोक घूम कर आते हैं। वैसे भी कई साल बीत गए थे, धरती पर गए, इसलिए वो फटाफट अपनी यात्रा की तैयारी करने लगे। विष्णु जी को तैयार होता देख के लक्ष्मी जी उनसे पूछने लगी, आप सुबह सुबह कहाँ जाने की तैयारी कर रहे हैं स्वामी? विष्णु जी ने कहा, हे प्रिय, मैं पृथ्वी लोक पर घूमने जा रहा हूँ। तो कुछ सोचकर लक्ष्मी जी ने कहा, हे भगवान, क्या मैं भी आपके साथ चल सकती हूँ पृथ्वी लोक पर? विष्णु जी ने दो पल सोचा और फिर कहा, एक शर्त पर तुम मेरे साथ चल सकती हो, तुम पृथ्वी पर पहुंचकर उत्तर दिशा की ओर नहीं देखोगी। लक्ष्मी जी के मन में आया कि प्रभु ऐसी शर्त क्यों रख रहे हैं, लेकिन ज़्यादा प्रश्न करने पर वो नाराज़ होकर उन्हें ले जाने से कहीं मना ना कर दें, इसलिए लक्ष्मी जी ने हाँ कर अपनी बात मनवा ली। और सुबह सुबह माँ लक्ष्मी और भगवान विष्णु धरती पर पहुँच गए। तब सूर्योदय हो रहा था, रात बरसात होकर हटी थी, चारों ओर हरियाली ही हरियाली थी। उस समय चारों ओर बहुत शांति थी और धरती बहुत ही सुंदर दिख रही थी। सफ़र के दौरान माँ लक्ष्मी मंत्र मुग्ध होकर धरती को देख रही थी और इन सब में वो भूल गई कि पति को क्या वचन देकर आई हैं। लक्ष्मी जी चारों चारों ओर देखते देखते कब उत्तर दिशा की ओर देखने लगी पता ही नहीं चला। उत्तर दिशा में माँ लक्ष्मी को एक बहुत ही सुंदर बगीचा नजर आया और उस तरफ से भीनी भीनी खुशबू आ रही थी और बहुत ही सुंदर सुंदर फूल खिले थे। वहाँ एक फूलों का खेत था। माँ लक्ष्मी बिना सोचे समझे उस खेत में चली गई और एक सुंदर सा फूल तोड़ लाई। लेकिन यह क्या, जब माँ लक्ष्मी भगवान विष्णु के पास वापस गई तो भगवान विष्णु की आंखों में आंसू थे। भगवान विष्णु ने माँ लक्ष्मी से कहा, कभी भी किसी से बिना पूछे उसका कुछ नहीं लेना चाहिए और किसी को दिया वचन भी नहीं तोड़ना चाहिए। माँ लक्ष्मी को अपनी भूल का पता चला तो उन्होंने भगवान विष्णु से इस भूल की माफ़ी मांगी। भगवान विष्णु ने कहा, माना कि तुम मेरी प्रिय हो, पर जो भी तुमने गलती की है उसकी सज़ा तो तुम्हें ज़रूर मिलेगी। जिस माली के खेत से तुमने बिना पूछे फूल तोड़ा है, जो कि एक प्रकार की चोरी है, इसलिए अब तुम तीन साल तक माली के घर नौकर बनकर रहोगी। उसके बाद मैं तुम्हें वैकुंठ में वापस बुलाऊंगा। माँ लक्ष्मी ने चुपचाप सर झुकाकर हाँ कर दी।
उस दिन से माँ लक्ष्मी एक गरीब औरत का रूप धारण करके उस खेत के मालिक के घर गई। घर का एक झोपड़ा था। मालिक का नाम माधव था। घर में माधव की बीवी, दो बेटे और तीन बेटियां थीं। सभी उस छोटे से खेत में काम करके किसी तरह से गुजारा करते थे। माँ लक्ष्मी जब एक साधारण और गरीब औरत बनकर जब माधव के झोपड़े पर गई तो माधव ने पूछा, बहन तुम कौन हो? मुझसे इस समय तुम्हें क्या चाहिए? तब माँ लक्ष्मी ने कहा, मैं एक गरीब औरत हूँ, मेरी देखभाल करने वाला कोई नहीं है। मैंने कई दिनों से खाना भी नहीं खाया है। मुझे कोई भी काम दे दो, इसके बदले मैं तुम्हारे घर का काम भी कर दिया करूँगी। बस मुझे अपने घर में एक कोने में आसरा दे देना। माधव गरीब जरूर था, किंतु बहुत ही अच्छे दिल का मालिक था। उसे दया आ गई, लेकिन उसने कहा, बहन मैं तो बहुत ही गरीब हूँ, मेरी कमाई से मेरे घर का खर्च मुश्किल से चलता है। अगर मेरी तीन की जगह चार बेटियाँ होती तो भी मैंने गुजारा करना था। अगर तुम मेरी बेटी बनकर जैसा रूखा सूखा खा हम खाते हैं उसमें खुश रह सकती हो तो अंदर आ जाओ। माधव ने माँ लक्ष्मी को अपने झोपड़े में शरण दे दी। माँ लक्ष्मी तीन साल उस माधव के घर पर नौकरानी बनकर रही। जिस दिन माँ लक्ष्मी माधव के घर आई थी, उससे दूसरे दिन ही माधव को फूलों से इतनी आमदनी हुई कि उसने शाम को एक गाय खरीद ली। फिर धीरे धीरे माधव ने काफ़ी ज़मीन खरीद ली। उसने सबके लिए अच्छे अच्छे कपड़े भी बनवा लिए, एक बड़ा पक्का घर भी बनवा लिया, बेटी और बीवी को गहने भी खरीद कर दिए और उसके घर शरण लेकर रह रही लक्ष्मी जी को भी उसने वो सब दिया जो अपनी बेटियों को दिया था। पहले से कई ज़्यादा सुखी और समृद्धि माधव के मन में हमेशा ये ख्याल आता था कि मुझे यह सब इस महिला के शुभ कदम मेरी झोपड़ी में पड़ने के बाद मिला है। इस महिला ने एक बेटी के रूप में मेरे जीवन में आकर मेरी किस्मत ही बदल दी। तीन साल लगभग बीत गए थे, लेकिन माँ लक्ष्मी अब भी घर में और खेत में काम करती थी। एक दिन माधव जब अपने खेतों से काम खत्म कर कर घर आया तो उसने अपने घर के सामने द्वार पर एक देवी स्वरूप गहनों से लदी एक औरत को देखा। ध्यान से देखकर पहचान गया, अरे यह तो मेरी मुंह बोली छोटी छोटी बेटी यानी वही औरत है। वो पहचान गया कि यह तो माँ लक्ष्मी है। अब तक माधव का पूरा परिवार बाहर आ गया था और सब हैरान होकर माँ लक्ष्मी को देख रहे थे। माधव बोला, हे माँ, हमें माफ़ कर दीजिए, हमने आपसे अनजाने में ही घर और खेत में काम करवाया। माँ, यह कैसा अपराध हो गया? हे माँ, हम सबको माफ़ कर दो। माँ लक्ष्मी मुस्कुराई और बोली, हे माधव, तुम बहुत ही अच्छे और दयालु व्यक्ति हो। तुमने मुझे अपनी बेटी की तरह से रखा, अपने परिवार का सदस्य की तरह से मान दिया। इसके बदले मैं तुम्हें वरदान देती हूँ कि तुम्हारे पास कभी भी खुशियों की और धन की कमी नहीं होगी। तुम्हें वो सारे सुख मिलेंगे जिसके तुम हकदार हो। फिर माँ अपने स्वामी के द्वारा भेजे रथ में बैठकर वैकुंठ चली गई। धन्यवाद।